बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं LP space के ऊपर बात करूंगा। LP space क्या होते हैं? LP space sequence का एक स्पेस है। This space consist of this space consist of of all sequence, यानी इसका मतलब ये है आई ई एफ अगर एक्स बिलोंग करते हैं LP को, देन इम्प्लाइज दैट एक्स क्या होगी, एक्स एक सीक्वेंस होगी वेयर एक्स एन किसको बिलोंग करेगा, ये फील्ड को बिलोंग करेगा। फील्ड क्या है, रियल है या कॉम्प्लेक्स है, विद नॉर्म डिफाइन, और इस पर विद नॉर्म डिफाइंड एज, इस पर नाम कुछ इस तरह डिफाइन है, summation I start from one up to infinity x I mod p, यहाँ पर होल वन ओवर पी है। आप इस रूट फॉर्म में भी लिख सकते हैं, लेकिन ये समेशन जो है ये लेस देन इन्फिनिटी होगा, ये बात याद रखें, यानी ये एक फाइनाइट नंबर है। क्लियर? ये क्या है, ये एक फाइनाइट नंबर है। हमको ये प्रूव करना है कि ये थ्री कंडीशन जो है नाम की वो सेटिस्फाई करेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें ये सीक्वेंस जो है, सीक्वेंस का हर एलिमेंट फील्ड से बिलोंग करते हैं, इसका मतलब ये है ये रियल सीक्वेंस है या कॉम्प्लेक्स। आपको पता है सीक्वेंस क्या है, सीक्वेंस फंक्शन है जो डिफाइन होती है। सीक्वेंस क्या है, फंक्शन है जो डिफाइन होती है नेचुरल नंबर से किसके ऊपर, आर के ऊपर, इसको रियल सीक्वेंस कहते हैं। कॉम्प्लेक्स सीक्वेंस क्या होते हैं, वो नेचुरल नंबर से किसके ऊपर डिफाइन होती है, नेचुरल नंबर से कॉम्प्लेक्स नंबर के ऊपर डिफाइन होती है। तो ये कॉम्प्लेक्स यानी इसका हर एक इस सीक्वेंस का हर एक एलिमेंट फिर रियल होगा और इसका कॉम्प्लेक्स होगा। क्लियर? तो हमको प्रूव करना है कि ये जो है ये थ्री कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले कंडीशन, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या थी कि ये greater or equal to zero होनी चाहिए। तो अगर आप देखें ये बराबर है summation I start from one up to infinity x I p whole one over p. लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें हर एक एक्स आई जो है या रियल है या कॉम्प्लेक्स है, तो इसका मार्क जो है ये greater or equal to zero होगा। Clear? Implies that each x i mod greater or equal to zero होगा। अगर ये greater or equal to zero है और आप इसको इनफाइनाइट टाइम ऐड करें तो यही रिजल्ट भी greater or equal to zero आएगा, और आप इसका अगर आप इसका पावर फी लें तो ये भी greater or equal to zero होगा, और फिर आप इनफाइनाइट टाइम ऐड करें तो फिर भी greater or equal to zero आएगा। अगर इसी तरह आप वन ओवर पी ले तो ये भी ग्रेटर आर इक्वल टू क्या आएगा, ज़ीरो। पी हमारे पास कोई भी एक नंबर है, क्लियर, पॉजिटिव नंबर है।
तो आई होप आपको ये क्लियर होगी कि ये क्या है, greater or equal to zero है। तो मैं डायरेक्टली लिखता हूँ x greater or equal to zero. First condition क्या होगी, सेटिस्फाइड। हाँ, अब हमको दूसरा प्रॉपर्टी चेक करना है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है कि ए एक्स इक्वल होनी चाहिए किसके, ए मार्ट के और एक्स नाम के, for all a belong to field and for all x belong to what, L P. यहाँ पर स्पेस क्या है, LP है। क्लियर। तो आइए हम देखते हैं, हम ये साइड लेते हैं ए एक्स नाम किस तरह डिफाइन है, नाम डिफाइन है I start from one up to infinity. यहाँ पर एक्स आई एक्स आई की जगह क्या होगा, a x i absolute to the power p और होल वन ओवर पी होगा। अगर आप देखें ये किस तरह है, ये आप इस तरह लिख सकते हैं a x one power p plus a x two power p and so on, infinite sum है। क्लियर, और होल वन ओवर पी। अगर आप हर एक से आप इसको सेपरेट लिख सकते हैं, फर्स्ट ए माड अलग, एक्स वन माड, इसी तरह सबके साथ आप सेपरेट लिखिए और फिर ए माड कॉमन ले तो ये आपके पास बराबर होगा ए माड, यहाँ पर होगा x one mod p plus x two mod p and infinite time sum है। अगर आप इस पर होल और इसी तरह इसके साथ पी भी कॉमन आएगा हर एक के साथ, और अगर आप होल वन ओवर पी लें, क्लियर, आपको पता है ये पी दोनों पर है, ये दोनों प्रोडक्ट में है, तो आप दोनों पर सेपरेट लिख सकते हैं। ए मार्ट पी इस पर होल वन ओवर पी आएगा। सिमिलरली ये बराबर होगा x one p plus x two p plus up to so on, यहाँ पर वन ओवर पी होगा। ये एक दूसरे के साथ कैंसिल होगा, ये बराबर होगा, ये किसके बराबर है, ये तो बराबर है I start from one up to infinity x i, यहाँ पर पी है, यहाँ पर वन ओवर पी होगा। क्लियर, ये किसके बराबर है, ये तो बराबर है बाय गिवन कंडीशन एक्स नाम की। दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हुई। अब आपको ट्राइंगल इनइक्वलिटी चेक करना है। अगर आप देखें एक्स प्लस वाई, हमको ये प्रूव करना है कि ये less or equal to x नाम प्लस वाई नाम है, तो ये किस तरह होगा, ये बराबर होगा summation I start from one up to infinity. Clear, यहाँ पर होगा x i plus y i mod whole p और यहाँ पर होगा वन ओवर पी। अगर आप मिनकास की इनइक्वलिटी यहाँ पर यूज़ करें तो आपके पास ये कुछ इस तरह आएगा। मिनकास की इनइक्वलिटी पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, तो ये बराबर होगा x plus y This is less or equal to what? This is less or equal to summation I start from 1 up to infinity xi, यहाँ पर p whole 1 over p होगा, plus summation I start from 1 up to infinity, यहाँ पर yi p whole 1 over p होगा। ये किसके बराबर है? तो x plus y नाम e less or equal to x नाम plus y नाम for all x y belong to what? LP space. Clear? तो हमने ये साबित कर दिया कि ये तीनों के तीनों कंडीशन क्या करती हैं, सेटिस्फाई करते हैं, जो कि नॉर्म के लिए रिक्वायर्ड थी। Hence this is a norm space, यानी ये जो डिफाइन है ये LP के ऊपर एक नॉर्म बनाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि और इस पर नॉर्म जो डिफाइन है ये एक नॉर्म स्पेस हुआ, दिस इज नॉर्म स्पेस। दूसरा जो है वो है LNP space. इस स्पेस में this space consist of n tuple, यानी इसमें एन टपल मौजूद होती है। इसका मतलब ये है कि अगर x कोई भी एलिमेंट आप उठा ले इस LNP space से, तो इस x का फॉर्म कुछ इस तरह होगा, x1, x2, x3 and so on xn, where each xi belong करेगा r को, और इस पर नाम इस तरह डिफाइन है x। आप ये खुद प्रूव कर सकते हैं कि ये भी कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, आप चेक कर सकते हैं जिस तरह मैंने, आ, LP के लिए किया, आप इसके लिए खुद करें। आ, उस और इसमें फ़र्क सिर्फ इतना है LP और LNP में कि वह यहाँ LP में यहाँ पर इन्फिनिटी था और इस LNP में यहाँ पर क्या है, n है, एक्स आई यहाँ पर पी है, वन ओवर पी है, सेम चीज़ है, सिर्फ इस n की डिफरेंस है। वहाँ पर यहाँ पर इन्फिनिटी था, यहाँ पर n है। वही प्रूफ आप इसके लिए भी लिखे, लेकिन वहाँ पर जहाँ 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 इन्फिनिटी है आप उनको फाइनाइट नंबर से n से रिप्लेस करें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर एल एन स्पेस के ऊपर बात करने वाले हैं। तब तक अल्लाह पामान, थैंक यू।